Hello guys, welcome to my YouTube channel technical mixer. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग थ्री टैग के बारे में जानेंगे। एक है हमारे साथ ruby tag ruby tag और एक है हमारे साथ rb tag और rt tag. इन तीनों टैग के बारे में आज हम बात करेंगे। ruby टैग का काम क्या होता है दोस्तों, ये एनोटेशन डिफाइन करता है। एनोटेशन मीन्स ये टेक्स्ट को स्मॉल करता है और जो मेन टेक्स्ट होता है इसके ऊपर वो स्मॉल टेक्स्ट रखता है। ये किस लिए उसको रखते हैं, मतलब हम किसी भी टेक्स्ट की फुल फॉर्म अगर बताना चाहे तो हम ruby टेक्स्ट के जरिए वो कर सकते हैं, या किसी भी टेक्स्ट की डिफिनेशन हम कराना चाहे तो हम कर सकते हैं। और rt टेक्स्ट क्या होता है, rt टेक्स्ट में हम उसी जो फुल फॉर्म हम लिखना चाहते हैं वो हम rt टेक्स्ट के अंदर उसको हम लिखेंगे। और R B text, R means Ruby और B means base, R B text में हम जो मेन टेक्स्ट होता है उसको हम लिखेंगे। तो ये हम किस तरह करेंगे, चलो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्टार्ट होने से पहले उम्मीद करता हूं कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है, लेकिन चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब इसके बाद मैं यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर ओपन करता हूँ। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं कुछ भी टेक्स्ट लिखता हूँ। यहाँ पर फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं लिखता हूँ this is Qaiser and I will explain you Ruby tag. इस टेक्स्ट को यहाँ पर मैंने लिखा और यहाँ पर मैं एक हेडिंग क्रिएट करता हूँ। मैंने हेडिंग लिखा, उसमें मैंने टी एम एस लिखा, इसको मैंने यहाँ पर लिखा, सेव किया मैंने कंट्रोल एस से, और यहाँ पर मैं इसको चेक करता हूँ कि हमारे साथ क्या रिजल्ट आ रहा है। तो हमारे साथ इस तरह रिजल्ट आ रहा है। अब इससे हमें क्या पता चल रहा है कि ये क्या है हमारे साथ। अब इसकी हम फुल फॉर्म लिख सकते हैं। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं इसको ruby टेक्स्ट यहाँ पर मैं लिखता हूँ और इसको इस टेक्स्ट के बाद मैं क्लोज करता हूँ। मैंने क्लोज किया। अब इस जो हमारे साथ ये टेक्स्ट है इसको मैं क्या करता हूँ, मैं rb टेक्स्ट में बंद करता हूँ। इसको मैंने इस तरह बंद किया। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं rt टेक्स्ट लिखता हूँ और इसमें इसकी फुल फॉर्म में लिखूंगा। अब यहाँ पर क्या करता हूँ मैं, यहाँ पर मैं लिखता हूँ technical mix house, इसको मैंने लिखा, सेव किया मैंने कंट्रोल ए से, और यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो हमारे साथ दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर मैंने कहाँ पर मिस्टेक किया है, अब यहाँ पर मैंने इसको एंगुलर ब्रैकेट को मैंने रिमूव किया था, सेव किया मैंने कंट्रोल, और यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो हमारे साथ ये जो टी एम एस है इसके ऊपर हमारे साथ ये टेक्स्ट आ गया। अब अब हमें इससे पता चल जाता है कि ये टी एम एस से क्या मुराद है, मतलब technical mix sabk से मुराद है। अब अगर कोई टेक्स्ट हो हमारे साथ तो इसके हम डिफिनेशन कराना चाहें तो भी हम डिफिनेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम उसकी डिफिनेशन लिखेंगे इस तरह, हम यहाँ पर डिफिनेशन लिखेंगे तो सेव करते हैं और यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो इस तरह उसकी डिफिनेशन यहाँ पर आ जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया कि ruby टैग से R R means Ruby, B means base. यहाँ पर जो बेस टैग्स होते हैं उसको हम rb टैग में rb टैग में हम बंद करेंगे और जो भी हम उसको डिफाइन करेंगे, जो हम फुल फॉर्म लिखेंगे उसको हम rt tag में लिखेंगे, are means ruby और टी मीन्स टेक्स्ट, इसको हम इसमें बंद करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये टैग समझ आई होगी। अगर समझ आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि मेरे तमाम आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.